कि मत पूछो कुछ हाल यहां मोटी सब्की खाल है गुम्शुदा आखबारों में चीकता अर्नब कमाल है राज र्या के आज और कल का जानना जरूरी है कि राज रिया के कलो राज का जानना जरूरी है जीडीपी का क्या ये तो गिरती रहती हर साल है बचाना कंगना की शोहरतों का शौर जरूरी है धेते किसान के घर में रखा कौन सा कीमती माल है कि धेते किसान के घर में रखा कौन सा कीमती माल है इतना पड़ लिख लिया क्या ये कम है बेवजह ही यूँआ आजकल नौकरी के लिए बेहाल है लोग बिना बात ही बने हुए फकीर है अरे जनाब ऐसे मौसम में बढ़ता सबका दाड़ी बाल है कि ऐसे मौसम में बढ़ता सबका दाड़ी बाल है और देश की समस्या दोयम दर्जे की है यार कि देश की समस्या दोयम दर्जे की है यार पालिटी की विचारधार अब तो पहला सवाल है आग जहन की रख ठंडी मौम बत्तिया जलती है कि आग जहन की रख ठंडी मौम बत्तिया जलती है बेटियों की सुरक्षा के सबसे सुरक्षित काल है और सौरब हर समस्या की जड़ फकत ये बीमारी है क्या करें सरकारें चल रहा करो नाकाल है अब सब लोगोंने कुछ न कुछ पड़ा है तो दरिंदो की बात हुई थी तो दोलाइने में उसी पड़ देता हूँ कि सुनो तुम मुझे हर कपड़े में खूपसूरत लगती हो साथगी सिर्फ दुपट़े में अच्छी नहीं लगती नियत साफ हो तो नंगा बदन भी ढखा हुआ लगता है दरिंदो को तो छोटी बच्ची भी बच्ची नहीं लगती है और एक और सुनेगा कि गंदी सोच किसी भी हद तक जा सकती है कि गंदी सोच किसी भी हद तक जा सकती है हवस का लिबास नहीं हरकते ये बता सकती हैं और जिस्म के रहजन किसी भी दीवार में हो सकते हैं कि जिस्म के रहजन किसी भी दीवार में हो सकते हैं चुप्या बता रही और ते घर के ताले बढ़ा सकती है और यार मैं लिख के तो इतना है हूं तो ये गादा प्यार मैं सोच रहा हूं सुना दूं कि मुहबबत ऐसी होनी चाहिए सांसों के जैसी होनी चाहिए कि मुहबबत ऐसी होनी चाहिए सांसों के जैसी होनी चाहिए बेवफा कौन है यहां पता लग जाएगा कट जाएं सासें कैची होनी चाहिए बहुत बहुत शुक्राइब